Hello guys, welcome back to my youtube channel Technical Selector. I am Ritesh Maurya.
इस वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा अगर आप क्रेडिट कार्ड से कोई भी स्मार्टफोन फ्लिपकार्ट के थ्रू लेना चाहते हो तो कैसे आप कोई भी क्रेडिट कार्ड को यूज़ करके कोई भी स्मार्टफोन को नो कॉस्ट ईएमआई पर या ईएमआई पर लेना चाहते हो तो कैसे ले सकते हो। इस वीडियोस में मैं आपको टोटली ऐड करके कार्ड भी ऐड करना सिखाऊंगा। जो भी बैंक का आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो उस कार्ड को भी ऐड करके और उससे जो आप स्मार्टफोन लेना चाहते हो उस स्मार्टफोन को आप ले सकते हो। तो गाइस सबसे पहले फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक कर लो। गाइस जैसे ही फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन ओपन कर लेते हो उसके बाद सर्च बार में आपको सर्च कर लेना है। तो गाइस जो भी आपको स्मार्टफोन चाहिए, जो भी आपका मन पसंदीदा फोन है तो गाइस यहाँ पे सर्च कर सकते हो। लाइक मैं अभी स्मार्टफोन ले मतलब सर्च कर लेता हूँ। गाइस इसमें जैसे ही स्मार्टफोन सर्च करते हो तो सैमसंग का देखने के लिए मिल जाता है, पोको का देखने के लिए मिल जाता है, उसके बाद रेडमी का देखने के लिए मिल जाता है, मोटोरोला का देखने के लिए मिल जाता है, अगेन से पोको का, मोटोरोला का, रेडमी का। उसके बाद आप जो भी ब्रांड का फोन लेना चाहते हो या यहाँ पे देख सकते हो पिक्सल का, ओप्पो का, मोटोरोला, सैमसंग, रियलमी, यहाँ पे सोमी, पोको, वीवो और आईफोन का भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो जो भी ब्रांड का फोन चाहिए, लाइक अगर आप क्रेडिट कार्ड को यूज करके लेना चाहते हो, यहाँ पे एग्जांपल के रूप में मैं बताऊं तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो अगर आप रियलमी का कोई फोन लेना चाहते हो, गाइस देख सकते हो रियलमी, यहाँ पे देख सकते हो रियलमी का फोन है, इसका कलर देख सकते हो, चेंज पर क्लिक करके चेंज भी कर सकते हो। उसके बाद रैम रोम देख सकते हो, ये भी चेंज कर सकते हो। फोन का नाम देख सकते हो रियलमी नाइन आई। और गाइस यहाँ पे फोन का प्राइस देख सकते हो ग्यारह हजार निन्यानवे रुपया देखने के लिए मिल जाता है। सबसे पहले अगर आप क्रेडिट कार्ड पर कोई भी फोन लेना चाहते हो ईएमआई पर या नो कॉस्ट ईएमआई पर, तो सबसे पहले ईएमआई का प्लान देखना पड़ता है कि अगर आपके पास लाइक एचडीएफसी का क्रेडिट कार्ड है तो गाइस क्या एचडीएफसी का क्रेडिट कार्ड पर अवेलेबल है या नहीं है, तो कैसे चेक करेंगे। तो गाइस आपके पास कोई भी एचडीएफसी का हो, स्टेट बैंक का हो, आईसीआईसी का बैंक होगा या सिटीज बैंक का होगा, कोई भी बैंक का क्रेडिट कार्ड होगा तो आपको चेक करके तरीका बताता हूं। उसके बाद बाई करके कार्ड ऐड करके दिखाऊंगा, कोई भी कार्ड आपके पास होगा चलेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो ईएमआई यहाँ पे देखने के लिए मिलता है पर मंथ और व्यू प्लान का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो गाइज आपको व्यू प्लान वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही आप व्यू प्लान वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो ईएमआई पर लेना चाहते हो तो ईएमआई पर ये सब बैंक आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपको नो कॉस्ट ईएमआई पर मिल जाता है तो भाई नो कॉस्ट ईएमआई पर लेने में क्या जाता है, दोनों का सेम प्रोसेस है। लेकिन अगर आप ईएमआई पर लेते हो तो आपको एक्स्ट्रा आपको पैसा परसेंटेज चौदह परसेंट लगता है। लेकिन अगर नो कॉस्ट ईएमआई पर लेते हो तो आपको एक भी रुपया प्राइस नहीं लगेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो ग्यारह हजार का फोन है तो आपसे ग्यारह हजार ही आपसे लेगा, एक भी रुपया एक्स्ट्रा नहीं लगेगा। तो नो कॉस्ट ईएमआई पर आपको स्विच कर जाना है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो आईसीआईसी का यहाँ पे आपको दे रहा है, जो कि आपको यहाँ पे नो कॉस्ट ईएमआई पर देगा, लेकिन सिक्स मंथ तक के लिए ही आपको देगा। लेकिन अगर आप चाहते हो कि यहाँ पे ईएमआई पर लूँ तो गाइस ईएमआई पर भी ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक का अवेलेबल है, एसबीआई का, एचडीएफसी का, का, एक्सिस का। और गाइज यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट बैंक का आपका इस यहाँ पे देख सकते हो क्रेडिट कार्ड आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो गाइज एक बार देख लेना है कि इस पे आपका क्रेडिट कार्ड इसमें से कोई है या नहीं है। गाइज अभी तक आपके पास कोई क्रेडिट कार्ड नहीं है। यहाँ पे एसबीआई का, आईसीआईसी का क्रेडिट कार्ड अगर अप्लाई करना चाहते हो तो इस पे मैं प्रॉपर वीडियोस बना दूँ कैसे आईसीआईसी एसबीआई का क्रेडिट कार्ड को अप्लाई किया जाता है, जो कि लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, घर बैठे अप्लाई कर सकते हो। तो गाइज अब आपको बाई करना है यहाँ पे क्रेडिट कार्ड के थ्रू ईएमआई पर या नो कॉस्ट ईएमआई पर। तो गाइज इस फोन को आपको देख लेना है, तो जो भी फोन सेलेक्ट करना चाहते हो सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद गाइज बाय नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो। उसके बाद अगर ये सब ऐड करना चाहते हो तो ऐड कर सकते हो, अदरवाइज स्किप एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद डिलीवरी एड्रेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा, तो चेंज पर क्लिक करके आप अपना डिलीवरी एड्रेस चेंज भी कर सकते हो, अदरवाइज सेम आपको रहने देना है। लेकिन गाइज यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ रहा है, ये फोन को हम लोग बाई नहीं कर सकते इसलिए क्योंकि ये आउट ऑफ स्टॉक है। तो चलिए कोई और फोन को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइज यहाँ पे मैं कोई और फोन को सिलेक्ट कर लिया हूँ। तो गाइज कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सेम यही प्रोसेस होता है। उसके बाद डिलीवरी एड्रेस चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो, अदरवाइज कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो पेमेंट मेथड का आपका आता है। गाइज यहाँ पे अगर एसबीआई क्रेडिट कार्ड के थ्रू अगर ऑनलाइन पूरे पैसे पे करते हो तो अगर लाइक फोन का दाम है ग्यारह हजार तो आपका एक हजार माइनस कर दिया जाएगा, यानी कि डिस्काउंट मिलता रहता है क्रेडिट कार्ड है तो। गाइज यहाँ पे आपका ऑल पेमेंट मेथड आता है, यूपीआई वॉलेट से भी कर सकते हो, net banking, credit card, debit card, ATM card से भी आप क्या कर सकते हो, फोन को बाई कर सकते हो। अभी तक आपको पता नहीं है कि क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड से ईएमआई पर कैसे फोन को बाई किया जाता है, उस पर प्रॉपर वीडियोस बना करके लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, एक बार वीडियो चेक करके आप अपना कोई भी फोन को बाई कर सकते हो। तो गाइज हम लोग को कैश ऑन डिलीवरी भी नहीं चाहिए, नहीं यूपीआई से या ऑनलाइन पे नहीं करना है, हम लोग को क्रेडिट कार्ड से चाहिए ईएमआई पर। तो आपको क्रेडिट कार्ड पर क्लिक नहीं करना है, यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो ईएमआई पर क्लिक करना है, क्योंकि हम लोग को ईएमआई पर लेना है तो ईएमआई पर क्लिक कर देना है। उसके बाद अब आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइज अब देख सकते हो credit card emi का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो भी क्रेडिट कार्ड है, तो गाइज यहाँ पे जो भी बैंक का क्रेडिट कार्ड है आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइज यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप का क्रेडिट कार्ड देखने के लिए मिल जाता है। लाइक मैं अभी एसबीआई का क्रेडिट कार्ड है आपके पास, तो एसबीआई से आपको मैं बता रहा हूँ। तो गाइज आपको एसबीआई कार्ड को सिलेक्ट कर लेना है। और गाइज जैसे ही आप एसबीआई कार्ड को सिलेक्ट कर लेते हो, जो भी बैंक का आपके पास क्रेडिट कार्ड है उस बैंक को आपको सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो EMI with interest rate. Guys अगर आप यहाँ पे देख सकते हो तीन महीने के लिए लेते हो ईएमआई पर, जो कि पर मंथ आपको तीन हजार सात सौ उनहत्तर रुपया पे करना पड़ेगा, चौदह परसेंट आपका इंटरेस्ट रेट इस पे लगेगा। अगर आप छह महीने के लिए लेते हो तो उन्नीस सौ अठारह रुपया पर मंथ पे करना पड़ेगा और आपको चौदह परसेंट इंटरेस्ट रेट आपको देखने के लिए मिल जाता है। और गाइस अगर यही नौ महीने के लिए लेते हो तो आपको तेरह सौ एक रुपया पर मंथ पे करना पड़ेगा जो कि इस पे भी आपको 14% इंटरेस्ट रेट देखने के लिए मिल जाता है। अगर यही 12 महीने के लिए लेते हो ईएमआई पर तो आपको नौ सौ बानवे रुपये पर मंथ पे करना पड़ेगा, 14% इंटरेस्ट रेट आपको पे करना पड़ेगा। और गाइस प्रोसेसिंग फ़ी की मैं बात करूँ तो निन्यानवे रुपये आपके अपने बैंक से चार्जेस कटेगा, जो कि टैक्सेस के रूप में ये आपको कटेगा ही कटेगा। तो गाइज अब आपको देख लेना है जिस भी मंथ का आप लेना चाहते हो। तो गाइज यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे लाइक अगर मैं 9 महीने के लिए लेना चाहता हूँ तो 9 महीने पर क्लिक कर दूंगा और ये देख सकते हो 9 महीने के लिए पर मंथ आपको पे करना पड़ेगा 1301 रुपया और इंटरेस्ट रेट 14% रहेगा। उसके बाद नीचे में स्क्रॉल करके पूरा यहाँ पे प्लान आपको समझा दूं तो गाइस देख सकते हो फोन का प्राइस था ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया, डिलीवरी चार्ज फ्री है, पैकेजिंग चार्ज उनचास रुपया लगेगा और इंटरेस्ट रेट जो कि बैंक के द्वारा चार्ज किया गया है छः सौ पचपन रुपया, चौदह परसेंट इंटरेस्ट रेट लग रहा है। यानी कि कम से कम इंटरेस्ट रेट में आपका यहाँ पे फोन बाई हो जाएगा और आपके अपने घर पे मंगा सकते हो। और डिस्काउंट भी देख सकते हो बैंक के द्वारा एक हज़ार का माइनस किया गया है। तो गाइज आपका फोन का प्राइस देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइज इस चीज़ को समझ जाना है। उसके बाद गाइज अब आपको करना क्या है, यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइज यहाँ पे ऐड कार्ड का ऑप्शन आएगा, या देख सकते हो यहाँ पे आपको क्या करना है, कार्ड नंबर डालना है। तो जो भी आपके पास क्रेडिट कार्ड होगा, क्रेडिट कार्ड का कार्ड नंबर होता है, कार्ड नंबर डालना है। उसके बाद एक्सपायरी मंथ और ईयर फिल करना है। कोई कोई क्रेडिट कार्ड पे सीवीवी नंबर नहीं होता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जो पे अगर आपके पास सीवीवी नंबर है तो सीवीवी नंबर आपको फिल कर लेना है। तो गाइज यहाँ पे आपको कार्ड नंबर, एक्सपायरी मंथ और ईयर, सीवीवी नंबर आपको डाल करके उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ईएमआई विथ इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपका फोन का प्राइस देखने के लिए मिल जाता है ग्यारह हज़ार अड़तालीस रुपया, जो कि 8 वर्किंग डेज में आपका फर्स्ट ईएमआई आपके अपने क्रेडिट कार्ड से कटेगा, जिसमें प्रोसेसिंग फी निन्यानवे रुपया लगेगा, जो कि आपके टैक्सेस आपके बैंक के द्वारा चार्जेस किया जा रहा है। ये कहीं से भी लगता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपका पर मंथ तेरह सौ एक रुपया कटेगा, जो कि 9 महीने के लिए आपका 9 महीने तक आपके अपने क्रेडिट कार्ड से विथ इंटरेस्ट के साथ तेरह सौ एक रुपया आपको कटेगा। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, कार्ड नंबर, एक्सपायरी मंथ और ईयर, सीवीवी नंबर डाल करके कंटिन्यू पर क्लिक कर दोगे तो गाइज आपका फोन आपके घर पे आ जाएगा।
आई होप कि आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच किए होंगे और स्टेप बाय स्टेप देखे होंगे तो आपको सारा कुछ प्रोसेस समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन में या मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, ये इंस्टाग्राम पे आ करके बातचीत कर सकते हैं। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो गाइज मिलते हैं ऐसे ही नए और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।